For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Movies Adda. Salman Khan और Katrina Kaif की फिल्म भारत ने इंटरनाशनल बॉक्स ओफिस पर किया बड़ा धमाल. 5th June को Salman Khan और Katrina Kaif की फिल्म भारत रिलीस हुई थी. और पहले दिन ही, इस फिल्म ने इंटरनेट पर धमाका कर दिया. देखते ही देखते ये फिल्म बन गई 2019 की हाइस्ट ओपनर और चार दिनों में ही इस फिल्म ने 100 करोड का रिकॉर्ड पार कर लिया. मगर फिल्म की गती अभी भी बरकरार है और पाँचवे दिन फिल्म तेजी से 1500 करोड के फिगर की ओर बढ़ने लगी. फिल्म ने साटेडे तक 122.2 करोड कलेक्ट कर लिये. और संडे की क्रिकिट मैच के होते हुए भी इस फिल्म ने 27.9 करोड कमाए. जिसके साथ ही इस फिल्म का फिफ्ट डे कलेक्शन हो गया 150.1 करोड. वेल ये तो था डुमेस्टिक कलेक्शन. मगर इंटरनाशनल कलेक्शन भी इतना ही अमेजिंग रहा. और अब इस फिल्म का टोटल कलेक्शन है 218 करोड. ट्यूब लाइट और रेस 3 के डिजास्टर के बाद ये इत तो भायजान और उनके फैंस के लिए काफी अमेजिंग रही और अगर ये ट्रेंड चलता रहा तो आने वाले दिनों में फिल्म भारत कई और रिकॉर्ड्स बनाएगी है ना?